Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल शो तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 15 सितंबर है और आज की तारीख का संबंध है एक नेवल शिप से, INS Delhi. Film Pirate of the Caribbean में जैक स्पैरो ब्लैक पर्ल जहाज के लिए कहता है, Wherever we want to go, we go. That's what a ship is, you know. It's not just a keel and a hull and sails. That's what a ship needs, not what a ship is. What a ship really is, is freedom. Hindi में, तुम्हें पता है एक जहाज क्या होता है? हम जहां जाना चाहें जा सकते हैं। ये जज्बात एक जहाज की असलियत हैं। पतवार, पाल या लकड़ी, ये वो सिर्फ वो चीज़ें हैं जिनकी जहाज़ को ज़रूरत होती है, जिनसे वो बनता है। लेकिन जहाज़ असल में जिस चीज़ का नाम है वो है आज़ादी।
स्वामी विवेकानंद जी के प्रेरक विचार या आचार्य चाणक्य के बेहतरीन सबक या फिर महात्मा गांधी की अनमोल सीख, सब कुछ अवेलेबल है KuKu Fm पर, वो भी हिंदी में। और तो और लल्लनटॉप के दर्शकों के लिए स्पेशल डिस्काउंट। अभी डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर जाएं और सुनें जो मन चाहे।
आज़ादी, चलिए इसी एक शब्द से शुरुआत करते हैं। 15 अगस्त 1947 को दिल्ली में जब नेहरू ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच दे रहे थे तो उनके और बाकी नीति निर्माताओं के मन में सुरक्षा का मुद्दा सबसे बड़ा सवाल बना हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत जियोग्राफी के हिसाब से बड़ी कठिन स्थिति में था। पाकिस्तान के पैदा होने से ही तय हो गया था कि भारत से उसका रिश्ता क्या होगा। पूर्व और पश्चिम दोनों तरफ उसकी मौजूदगी थी और सर पर चीन खड़ा था, जो उस दौर में भी भारत को इंपीरियलिज्म के अवशेष के तौर पर देखता था। ब्रिटिश इंडियन आर्मी दो विश्व युद्ध लड़ चुकी थी। रॉयल इंडियन एयरफोर्स की ताकत भी ठीक ठाक थी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल भारत की विशाल तटीय सीमाओं की रक्षा का था। ब्रिटेन ने Indian Navy को सिर्फ एक कोस्टल डिफेंस फोर्स के रूप में तैयार किया था। आक्रमण और युद्ध की स्थिति में ब्रिटेन की रॉयल नेवी ने ही मोर्चा संभाला था। 1945 में जब world war 2 खत्म हुआ तब भारतीय नौसेना की स्थिति बहुत कमजोर थी। इसकी एक बड़ी वजह थी कि बहुत से नेवल शिप और मैन पावर पाकिस्तान के हिस्से में चले गए थे। नाम के लिए भारत के पास 4 स्लूप्स यानी छोटी सेल बोट्स, 2 फ्रिगेट, एक छोटा जहाज जो स्काउटिंग के काम आता है और कुछ छोटे वेसल्स थे। थोड़ा और पीछे जाएं तो ऐतिहासिक रूप से भारत पर हमेशा उत्तर की तरफ से आक्रमण होता आया, इसीलिए शक्तिशाली मुगलों ने कभी समंदर की तरफ ध्यान नहीं दिया। इसी का फायदा उठाकर पहले पुर्तगालियों, फिर फ्रांसीसियों और अंत में अंग्रेजों ने समंदर की तरफ से भारत में प्रवेश किया और पूरे भारत पर अपना आधिपत्य जमाया। रक्षा कैपेसिटी बिल्ड करते समय नीति निर्माताओं के दिमाग में ये बात बैठी हुई थी। अपने तई प्रधानमंत्री नेहरू ने भी जोर दिया कि भारत को इतिहास से सबक लेकर नेवी को भी बराबर रूप से मजबूत बनाना चाहिए। इसी को देखते हुए आज़ादी के तुरंत बाद पहला नेवल प्लान पेश किया गया, जिसमें निहित था कि भारत की नेवी में 2 फ्लीट्स होंगी। हर फ्लीट में एक नेवल एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, जिसके साथ एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसके साथ cruisers, destroyers, auxiliary craft, submarine force और एयर आर्म को जोड़ा जाएगा। इसी कड़ी में भारत ने पहला क्रूजर ब्रिटेन से खरीदा, नाम HMS Achilles. इसका नाम एक ग्रीक मिथकीय किरदार के नाम पर रखा गया था, जिसकी कहानी भी बहुत दिलचस्प है। कहते हैं जब अखिलीस पैदा हुआ तो पंडितों ने भविष्यवाणी की कि वो ज्यादा समय तक जिंदा नहीं बचेगा, इसीलिए अखिलीस की माँ थेटिस उसे स्टाइक्स नदी के पास ले गई। माना जाता था कि नदी के पानी में ऐसी शक्ति थी कि जो उसमें नहा ले उससे कोई चीज क्षति नहीं पहुंचा सकती। थेटिस ने अखिलीस को एड़ी से पकड़कर नदी में डुबोया। अखिलीस का बाकी शरीर तो नदी में डूबा, लेकिन उसकी एड़ी सूखी रह गई। महाभारत जैसे मिलती जुलती कहानी। आगे जाकर एक युद्ध के दौरान उसकी एड़ी में तीर लगा, जिससे उसकी मृत्यु हुई और यहीं से वो मुहावरा बना अखिलीस हील। माने किसी के कमजोर पक्ष को दर्शाते हुए उसे अखिलीस हील कहा जा सकता है। अखिलीस की तरह HMS Achilles जहाज की कहानी भी बड़ी रोचक है। HMS Achilles ने न्यूजीलैंड की तरफ से द्वितीय विश्व युद्ध में हिस्सा लिया। द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में, जब जर्मनी ने पोलैंड पर कब्जा कर लिया और ब्रिटेन और फ्रांस देखते रह गए। ग्लोबल रिसेशन से उबर रहे ब्रिटेन और फ्रांस के लिए अच्छी खबर बिल्कुल नहीं थी। वो किसी भी कीमत पर युद्ध अवॉइड करना चाहते थे। इसी कारण सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस और मई 1940 के बीच छिटपिट झड़पों के अलावा कुछ खास हुआ नहीं। इसीलिए इस टाइम ड्यूरेशन को फोनी वार या दिखावे का युद्ध कहा जाता है। लेकिन जमीन पर जहां शांति बनी हुई थी कमोबेश, पानी पर लड़ाई शुरू हो गई थी। German battleship Graf Spee Atlantic महासागर में पेट्रोलिंग कर रहा था। मित्र राष्ट्रों खासकर ब्रिटेन का सारा सामान इसी रास्ते होकर आता था और ग्राफ स्पी इस रास्ते पर खतरे की तरह मंडराता था। सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस तक ग्राफ स्पी ब्रिटेन के आठ मालवाहक जहाजों को डुबा चुका था, इतने छोटे स्पैन में। मजबूरन ब्रिटेन को अपनी रॉयल नेवी फ्लीट युद्ध में उतारनी पड़ी। 13 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को द्वितीय विश्व युद्ध की पहली नेवल बैटल लड़ी गई। मित्र राष्ट्रों की नेवल फ्लीट में तीन जहाज थे, HMS Achilles, एजैक्स और एक्सेटर। इसे Battle of River plate के नाम से जाना जाता है। HMS Achilles के कमांडिंग अफसर थे विलियम एडवर्ड पैरी, जो आगे जाकर रॉयल इंडियन नेवी के दूसरे कमांडर इन चीफ बने। कहा जाता है कि जेम्स बॉन्ड मूवी में एम का किरदार पैरी से इंस्पायर होकर ही लिखा गया था। 1948 में भारत ने HMS Achilles को ब्रिटेन से खरीदा और ये बन गया HMS Delhi. आज ही के दिन यानी 15 सितंबर को 1948 के साल में HMS Achilles मुंबई पोर्ट पर पहुंचा, बंबई के बंदरगाह पर पहुंचा, जहां प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसे रिसीव किया। HMS Achilles को बंबई में रिसीव करते वक्त विलियम एडवर्ड पैरी भी मौजूद थे। 1950 में गणतंत्र की स्थापना के बाद इसका नाम इंडियन नेवल शिप माने INS Delhi हो गया। यह आज़ाद भारत का पहला Battleship था। इसमें चार शाफ्ट थे जिनकी पावर बहत्तर हज़ार हॉर्स पावर थी। चार शाफ्ट का मतलब हुआ चार प्रोपेलर्स। साथ ही INS Delhi में 1800 टन की फ्यूल कैपेसिटी थी। शिप पर एक समय में 700 नौसैनिक तैनात किए जा सकते थे। भारत के लिए INS Delhi का महत्व क्या था, अब इसे समझते हैं। भारत नया नया आज़ाद हुआ एक गरीब देश था, एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री पश्चिमी देशों के लिए जिसकी कुछ ज़्यादा अहमियत थी नहीं, सिवाय उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन के। अमेरिका और रूस भारत को साउथ एशिया और इंडियन ओशन में प्रभुत्व जमाने का जरिया भर मानते थे उन दिनों। दुनिया में हर देश अपनी एक विशिष्ट पहचान के लिए किसी रूपक को चुनता है। जैसे अमेरिका अपनी मिलिट्री पावर, आर्थिक पावर के लिए जाना जाता है, ब्रिटेन अपनी राजशाही के लिए और खाड़ी के देश तेल के लिए जाने जाते हैं। भारत के पास न तेल था, न राजशाही और न ही आर्थिक या सैनिक ताकत। ऐसा माना जाता है कि न्यूक्लियर और स्पेस प्रोग्राम्स के बदौलत भारत ने दुनिया को अपनी ताकत का सबूत दिया आगे चलकर, या कहें कि इन कारणों से भारत दुनिया की नज़रों में आने लगा। लेकिन इसी मामले में Indian Navy वो पहला उपक्रम थी जिसने दूर देशों की यात्रा कर पहली बार भारत की शक्ति का प्रदर्शन किया। INS Delhi ने भारत के लिए एक पैराडाइम शिफ्ट की तरह काम किया और इसके तीन कारण हम गिनाएंगे। पहला ये कि INS Delhi से भारत के पास लॉन्ग डिस्टेंस नेवल मिशंस करने की क्षमता आ गई, या कम से कम उसकी शुरुआत हुई। इससे पहले भारतीय नौसैनिकों ने world war 2 के दौरान सिर्फ छोटे शिप्स पे काम किया था, जैसे स्लूप्स, माइन स्वीपर्स और कॉर्वेट्स। INS Delhi जैसे बड़े जहाज पर काम करने का अनुभव नौसेना को नए आत्मविश्वास से रूबरू कराता है उस वक्त। दूसरा कारण कॉम्बैट पावर। INS Delhi में तीन टरेट्स थे, यानी कि तीन नाल थी जिससे गोला दागा जा सकता था। इनमें से एक शिप में स्टर्न माने शिप के पीछे की तरफ लगा था, बाव सामने स्टर्न पीछे। इस कारण शिप का फायरिंग आर्क बहुत फैला हुआ था, क्योंकि बाव मतलब सामने, उस तरफ भी आपकी गन्स लगी हुई हैं, स्टर्न मतलब पीछे, उस तरफ भी आपकी गन्स हैं, और वो अगर रोटेट करें तो वो आपको आगे भी कवर कर देंगी और पीछे भी कवर करेंगी। तीसरा फैक्टर, इस कॉम्बैट पावर के साथ INS Delhi न केवल लॉन्ग नेवल मिशंस को अंजाम दे सकता था दूर के, बल्कि डिस्टेंट पोर्ट्स पर अपनी ताकत का प्रदर्शन भी कर सकता था दूर दूर के इलाकों में। वैसे तो ये जहाज़ ब्रिटेन में बने थे, लेकिन इनके मेंटेनेंस और ऑपरेशन के अनुभव से भारत चंद सालों में ही एक बड़ी नेवल पावर बनने के तरफ अपना कदम बढ़ा लेता है साठ के दशक में। उस समय एशिया के सबसे बड़े Battleships में से INS Delhi था और इसे एम्प्रेस ऑफ इंडियन ओशन के नाम से जाना जाता था। INS Delhi का मोटो था सर्वतो जयमिच्छामि, यानी जहां जाओ विजय प्राप्त करो। पहली बार INS Delhi ने अपने मोटो को सार्थक किया सन 1961 में। ऑपरेशन विजय के दौरान यह हुआ जब भारत ने गोवा, दमन और दीव को पुर्तगालियों के कब्जे से मुक्त कराया। इस ऑपरेशन में Indian Navy का बड़ा रोल था, जिसकी सबसे बड़ी ताकत थी INS Delhi. जैसा अमूमन होता है, जैसे जैसे INS Delhi पुराना होता गया, इसको लेकर बहुत सारी किंवदंतियां जुड़ती गई।
जहाज़ को लेकर एक किस्सा आज तक मशहूर है कि इस पर एक लाल बालों वाला भूत रहता था जो शिप और शिप पर काम करने वालों की सेफ्टी का ध्यान रखता था। दुनिया की सभी सेनाओं में एक कहावत चलती है, बूढ़े सिपाही मरते नहीं, वो इतिहास में विलीन होते हैं। 30 जून 1978 को INS Delhi को बम्बई के बंदरगाह पर डीकमीशन कर दिया गया और बॉम्बे का जो डॉक है नेवी का उस पर और भारतीय नौसेना का ये वीर रक्षक इतिहास में विलीन हो गया। लेकिन दुनिया की कई और नौसेनाओं की तरह भारतीय नौसेना में भी एक परंपरा है कि जहाज़ की स्पिरिट जिंदा रहती है, चाहे लोहा लंगड़ लकड़ी खराब होते जाए। सो जब एक जहाज़ डीकमीशन किया जाता है तब भी उसका नाम, उसकी स्पिरिट जिंदा रहती है, एक नए जहाज़ को उसे बख्शा जाता है। इसीलिए जब भारत ने अपना पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत माने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया तो तय किया गया कि उसे आईएनएस विक्रांत नाम दिया जाएगा। आईएनएस विक्रांत भारत का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर था भी। ये एचएमएस हरक्यूलिस नाम से रॉयल नेवी के लिए बना था, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने पर इसे पूरा नहीं किया गया। भारत ने इसे खरीदा, पूरा करवाया और भारतीय नौसेना में कमीशन किया आईएनएस विक्रांत के नाम से। ये 1961 में कमीशन हुआ और इसने 1971 की लड़ाई में हिस्सा लिया। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसे डीकमीशन कर दिया गया। इसी परंपरा को जारी रखते हुए जब उन्नीस सौ सत्तानवे में बंबई के मझगांव डॉक में अपनी क्लास का पहला guided missile destroyer D sixty one तैयार हुआ तो इसे कमीशन करते वक्त नाम दिया गया INS Delhi. जब तारीख का एपिसोड तैयार किया गया माने 2021 के साल में, तो INS Delhi एक्टिव सर्विस में था और आने वाले कई सालों तक रहेगा। आज के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी तारीख के अगले एपिसोड में। चलने से पहले एक छोटा सा फुटनोट, इस बात को लेकर बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि जहाज था या थी या है, मतलब मेल है या फीमेल है, तो इसको लेकर के अलग-अलग तरीके से लोग देखते हैं, अलग-अलग परंपराएं हैं। लेकिन सबसे डोमिनेंट थॉट जो दुनिया भर में आपको मिलेगा, परंपरा के लिहाज से, मैं भाषा के लिहाज से नहीं कह रहा हूँ, वो ये है कि जहाज़ अमूमन फीमेल माने जाते हैं, चाहे वो कितने भी मस्कुलर हों, चाहे वो लड़ाई के लिए बने हों, चाहे उनका नाम किसी पुरुष जैसा हो, जैसे हरक्यूलिस हो गया, अखिलीस हो गया, लेकिन उन्हें माना, उन्हें पुकारा एक महिला की तरह ही जाता है। शी, वो आ रही है इस अर्थ में। तारीख के अगले एपिसोड में हमसे मिलिए, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि ये एपिसोड आपको कैसा लगा, किसी सुधार की गुंजाइश लगती है, और अगर आपको ऐसा लगता है कि सुधार की गुंजाइश नहीं है, आपकी कोई शिकायत है, तब भी हमें ज़रूर लिखिए।